वेकॉँ अफेंई और आप मैं आपको दिखाऊंगा सोशल क्लाव कैस क्लाव में आप लोग कैसे कोई टाक्स को कम्पलिट कर पर का दो देखिए मैं कैसे कम्पलिट कर रहा हannah यहाँ पर मैं लॉग-इन हो जाता हूँ सोशल कैस क्लाव में यह प्लोग नो रहो में अभी आप डेख सकतों माई डेली टाक्स को कैसे कमिटक करना है पहले मैं बता देता हूं डेली टक्स को कैसे कमिटक finish करना है कि यहां पर आपको दिखा रहा है वाच वीडियो म।्स्सथफ फाई पिशेस कि प्टि नहीं पर आधक देख समय करना है हालो एक को क्लिक कर दिया उसका बाद यहां पर रिटरन आजाए और एक बार क्लिक कीजिए फिर से और लोगिन हो जाता हूँ टेक्निकल कोई दिफॉल्ट था इसलिए उसको ब्रेक आप कर दिया तो फिर से मैं वहाँ पर जा रहा हूँ अभी यूट्यूब पर एक एड आ रहा है रहा है तो इसका पूल उसके पात दूसरा आता है इसको आपलोग क्लिक किजिए कि अगर आपके पास मोबाईल हैं तो कभी-कभी प्रॉलम आ सकते हैं फिस्टी को नहीं लिखा है तो सर्च कर सकते हैं आपका दोनों टाक्स कंप्लिट हो जुगा है तो आपको नहीं देखना पड़े गया जस्ट आपको ऑपन करना है और बैक कर देना है अभी मैं दिखाता हूँ ओफार को कैसे कंप्लिट करना है यहाँ पर आप लोग देख सकतो माई ओफार में क्लिक करना है अभी आप देख सकतो यहाँ पर मैं किन-किन ओफार को कंप्लिट किया हूँ यहाँ पर आप लोग यहाँ पर देख सकतो है यहाँ पर पहले देखो एंजल व्रोकिंग डिमांड अकाउंट ओपेंड यहाँ पर मैं इसको पेंडिंग में रखा और दूसरा जो आप स्टोक क डिमांड अकाउंट है इसको में कर लिया था मेरा सामिट भी हो चुका है यहाँ पर स्क्रीम सौट में दे दिया उसके बाद यहाँ पर दिखा रहा है जॉइन ऑफिसल टेलिग्राम उसका जो जो ऑफिसल वेबसाइड है सोसल केस्ट क्लिक करना है मैं दिखा देता हूँ कै इसको मैं सेब्ली बैक कर देता हूँ और ट्वीटर पेज पर आ पर आपको ले जाता हूँ अब देख सकतो हो मैंने ऐल्डेडी उसको फॉलू कर चुका हूँ इसलिए और मुझे औरफ फॉलू करने की नहीं बोल रहे क्लिक करना है यहां पार पूछा करना है यहां आपको मिलेंगे स्क्वाइबि चुका ये यहां है था तोब व्सक्राइब करना है यहां आपको स्कुरां में में उसके बाद आप लोग जो क्रेंस ओट लिये थे उसका आपको सिलेट कर देना है ठीक है मैं आपको दिखाने के लिए इसा दिखा रहा हूँ यहां पर मैंने जो क्रेंस ओट लिया उसका हम लोग यहां पर क्लिक करके इसमें दे दूँगा ठीक है इस तरह से आप लोग को टाक को complete करना है आग जो बड़ा टाकस है यहाँ पर आप आप स्टॉक डिमंड राप उसको 111 रुपीस आप कोंद दे गे बैट इस टाक को पर कैसे complete करना है अग पर और उसको कंपर लिए नहीं कर दिखा रहा है तो यह आ तो डौन इसको नहीं complete कियon इसको आपको अप्रिट करके दिखाता हूँ तो क्लिक हेर में आपको क्लिक करो ठीक है इसको दिखा रहा है इसको बैग करके और एक पर क्लिक कर लेता हूँ भी अप लिख सकतो है इस पेज लॉग अप्रिट कर करते हैं अभी आपको एको पूलनेम आपको डाल देना है उसके बात अपको फॉन नमबर और यह आपको मोबाईल पर उटी के आएगा है पोटिस्ट कर देना है में दिखा दीता हूँ कैसे फिल करना है मोबाइल के अंदर एक OTP जाने जो उसका आप लोगो को इंटर कर देना है उसके बाद अपन एन अचाउंट का को प्रिछाना है यह पर वैली सीटी बोल रहा है यह पर आप लोग प्लिक के जिन में और रहे और रहे हैं क्लिक करके मैं कलकता कर देता हूँ और यहां पर आपन एन एकाउंट पर क्लिक कर दिया हूँ अभी देख सकते हो इसका उपन हो चुगा है उसके बाद आपको सिंपली यहां पर डेट आप बाद डाल देना है उसके बाद आपके पैंड काट का नमबर डाल देना है ठीक है इस प्रोसेस कंप्रेट हो चुका है और यहां पर आपको इमेल आइडी डाल देना है जिस इमेल आइडी आपका जो इमेल आइडी है मैं इसको मेरा इमेल आइडी दे रहा हूँ इसके बाद यहां पर आइडी डाल दिया उसके बाद यहां पर बैंक अकाउंट नॉमर आपको डाल देना है ठीक है उसके बाद सार्च में आपको क्लिक करना है यहां पर इंटर बैंक नेम में आपको लिखना है उसके बाद यह पर आपका ब्राइच लिख देना है ठीक है उसके बाद सब्सक्राइच करें अभी यह पर स्थार्च हो रहा है उसके बाद आपको स्टर्च लिख देना है आप नुbiesा में क्लिक और यहां पर इनसर्ट कर दिया हूं हो ठीक है अभी यहां पर स्थी चुन आ रहा है और यहां पर दिखा रहा है कि वाइसरी करने के लिए एंड और फाप locks windows in your browser you will take in you will take in to digit local site for verification तो यहां पर simply आपको my mobile number is not linked to other card में क्लिक है बिकोज मेरा अधर का अंदर मेरा number नहीं है तो इसलिए प्रोस्ट कर दिया हूँ अभी यहां पर कि मुझे pen card का option डालने के लिए बोल रहा है address proof देने के लिए बोल रहा है photo देने के लिए बोल रहा है check personalize check और bank statement दे लिए बोल रहा है तो आप लोग ऐसे तरह से आप लोग दे सकते हो देने के बात यहां पर front size और back side दोनों को आपको फिल करना है photo photo को क्लिक करना है और चालान को देना है इसको बोलते हैं और bank statement अगर आपको PTM bank है तो PTM passbook का जो screenshot लेकर आप लोग यह प्लेट कर देंगे उसके बाद प्रॉसिट कर देंगे जब आप लोग प्रॉसिट कर देंगे तो आपके सामने एक website खुलेंगे उसको जस्ट आपको यहां पर successfully complete हो चुगा है अगर वीडियो को पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और भी ज़्यदा पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेर करना अगर कोई भी प्राब्लम और दिक्कत हो तो निचे कमेंट करो and thanks for watching this video